सरायकेला अवैध बालू में लदा हुआ ग्यारह हाईवा जब्त किया गया है। पुलिस अधीक्षक के नेतृत्व में छापेमारी की गई। बालू माफियाओं में हड़कंप मच गया है। बालू माफियाओं में हड़कंप मच गया है। अवैध बालू से लदा हुआ ग्यारह हाईवा जब्त किया गया है। एक्सक्लूसिव खबर news eleven Bharat पर। तो अवैध लदा हुआ ग्यारह हाईवा जब्त किया गया है। बालू माफियाओं में इस छापेमारी के बाद हड़कंप मच गया है। तो गुप्त सूचना के आधार पर यह छापेमारी की गई है। सूचना मिली थी कि अवैध बालू से लदा हुआ हाईवा जा रहा है और उसको लेकर के छापेमारी की गई बालू माफियाओं में। इस छापेमारी के बाद हड़कंप मच गया है। अवैध बालू से लगा लदा हुआ ग्यारह हाईवा जब्त कर लिया गया है। तो आपको बता दें कि लगातार अवैध बालू का खनन हो रहा है और उसे रोकने के लिए प्रशासन चौकस है और उसको लेकर के आज जब गुप्त सूचना मिली तो छापेमारी की गई और उसमें अवैध बालू लदा हुआ ग्यारह हाईवा जब्त किया गया। सहयोगी बसंत हमारे साथ जुड़ गए हैं फोन लाइन से। बसंत, अवैध बालू लगा लदा हुआ ग्यारह हाईवा जब्त किया, बड़ी कार्रवाई।
जी जी कृष्णा जी, देखिए हमारा ईचागढ़ क्षेत्र जो है, ईचागढ़ और तिरुलडी थाना क्षेत्र में रात के अंधेरे में बालू का हाईवा माने बेरोटोक जारी था। इसका नया एस पी को हमारा भनक लगा और भनक लगने के बाद आज नया एस पी साहब खुद माने ये पर्सनल गाड़ी से आकर के और एक जो कार्रवाई किया, थाना प्रभारी लोगों को भी जानने नहीं दिया, डी एस पी को भी जानकारी नहीं दिया और स्वयं माने रोड में आकर के छापामारी करके ग्यारह हाईवा को जब्त कर किया है, जिससे बालू माफिया का खलबली मच गया है। जी ऐसा हो रहा है कि इस क्षेत्र में लगातार बालू का जो कारोबार होता है, अवैध बालू का, जिससे लाखों रुपया सरकार की राजस्व के नुकसान होता है और रात के अंधेरे में ही बालू माफिया लोग अपना गाड़ी को लगाते हैं। डेली कम से कम दो सौ से तीन सौ हाईवा गाड़ी डेली बालू का उठाव होता है। जी।
जी, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए बसंत। तो अवैध बालू लदा हुआ ग्यारह हाईवा जब्त किया गया है और इस कार्रवाई के बाद जो बालू माफिया हैं उनके अंदर एक हड़कंप मच गया है।